नमस्कार, इंडिया टीवी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वैभव भोला। Rohit Sharma ने आज से जो तीसरा टेस्ट मैच शुरू होना है उसके लिए अभ्यास शुरू कर दिया है। जी हां, जिस तरीके से हमने आपको जानकारी दी थी कि कल Rohit Sharma इंडियन टीम के साथ जुड़ जाएंगे और वो तस्वीरें भी सामने आई कि Rohit Sharma Indian team Melbourne के जिस होटल में रुकी है, Rohit Sharma वहां पहुंचे, उन्होंने सभी खिलाड़ियों से मुलाकात की और जो टीम का एनवायरनमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा नज़र आ रहा था। उसमें बातचीत तो बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन सिर्फ रवि शास्त्री ने Rohit Sharma से ये ज़रूर पूछा कि आपका जो क्वारंटीन है वो कैसा था, तो Rohit Sharma ने कहा क्वारंटीन मेरा अच्छा था। तो उम्मीद ये ज़रूर की जा रही थी और जिस तरीके से मुझे भी लग रहा था कि Rohit Sharma शायद आज का दिन भी आराम करेंगे और कल से वो एक नया आगाज़ करेंगे, नए साल के दिन Rohit Sharma मैदान पर उतरेंगे। लेकिन Rohit Sharma ने बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं किया, क्योंकि Rohit Sharma इस बात को अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो 7 तारीख से टेस्ट मैच शुरू होना है सिडनी में, उससे पहले उनका एक फिटनेस टेस्ट होना है। अगर उस फिटनेस टेस्ट को Rohit Sharma क्लियर करते हैं तभी Rohit Sharma की टेस्ट के जो प्लेइंग 11 है उसमें इंक्लूजन होगा, तभी उनको मौका मिलेगा। अब मैं आपको बता दूं इस फिटनेस टेस्ट क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, Rohit Sharma ने पिछले, अगर हम बात करें 10 नवंबर के बाद से कोई भी cricket नहीं खेला है, तो लगभग 2 महीने का समय हो चुका है जो Rohit Sharma मैदान से दूर हैं। तो इसलिए उनका जो मैच फिटनेस है, ये जो मैच प्रैक्टिस है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। और Rohit Sharma भी इस बात को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि मैच फिटनेस और मैच प्रैक्टिस होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शायद तभी उन्होंने बिना कोई समय बिताए, और वैसे भी 14 दिन जब वो क्वारंटीन में थे, मैदान पर उतरने का उन्हें बिल्कुल भी मौका नहीं मिला, तो Rohit Sharma ने समय बिल्कुल नहीं गंवाया और आज से ही Rohit Sharma ने अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दिया। और Rohit Sharma को आज जो प्रैक्टिस करवाने वाले हैं वो हैं इंडियन टीम के बैटिंग कोच विक्रम राठौर, जो पिछले 1-1.5 साल से हम बात करें इंडियन टीम के साथ जुड़े हुए हैं और लगातार वो मेहनत कर रहे हैं कि जो युवा खिलाड़ी आ रहे हैं या जो सीनियर खिलाड़ी हैं उनके साथ लगातार काम कर रहे हैं कि जो विदेशों में हम जाएं या जब भारत में भी खेलें तो जितना परफॉर्मेंस है हमारा पहले से और बेहतर हो जाए। तो शायद Rohit Sharma, मुझे लग रहा है 1 या 2 दिन का समय ज़रूर उनको लगेगा, थोड़ा सा वापस जब मैदान पर आए हैं तो थोड़ा सा समय आपको ज़रूर लगता है, क्योंकि Rohit Sharma ने जब 10 नवंबर के बाद से आईपीएल जीता था उसके बाद से हमने उन्हें एक बार भी ज़्यादा मैदान पर बल्लेबाजी करते हुए नहीं देखा। फिटनेस पे उन्होंने अपनी काम बहुत ज़्यादा किया है, लेकिन अब बारी है जो आपकी जो गेंद होती है, जो बैट पे लगती है ना, अब वो बारी है उस टेस्ट को लेने की कि गेंद कैसे बैट पे लग रही है, जो टाइमिंग है वो कैसे हो रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत अच्छी बात है कि Rohit Sharma ने बिल्कुल भी समय नहीं बर्बाद किया। Rohit Sharma मेंटली एक तरीके से ज़रूर चाहेंगे कि मेंटली तौर पर वो तैयार हो जाए, क्योंकि आप जब 2 हफ्ते एक बंद घर के अंदर रहकर आते हैं तो कई बार बहुत सारी चीज़ें होती है आपके दिमाग में भी चलती रहती हैं, कई बार आप थोड़े नेगेटिव जोन में भी चले जाते हैं। तो रोहित ज़रूर चाहेंगे कि ऐसी कोई भी दिक्कत उन्हें ना हो इस तीसरे टेस्ट मैच से पहले, क्योंकि अब ये इंडियन टीम जो है इस समय बहुत ही हम कह सकते हैं एक डोमिनेटिंग पोजीशन में आ चुकी है तीसरे टेस्ट से पहले। जो दूसरे टेस्ट से शुरुआत होने से पहले ये जो तमाम बयान आ रहे थे वो यही बयान आ रहे थे कि इंडियन टीम 4-0 से इस सीरीज़ को हारेगी, लेकिन दूसरा टेस्ट मैच जीतने के बाद अब हर कोई ये मान रहा है कि इंडियन टीम इस सीरीज़ को भी जीत सकती है। तो जब आप सीरीज़ जीत सकते हो तो उसके लिए आपको जो तीसरा टेस्ट मैच तीसरा टेस्ट मैच है उसमें अच्छा परफॉर्मेंस करना होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट मैच रहने वाला है इंडियन टीम के लिए, जिसमें Rohit Sharma एक बहुत बड़ी इंडियन टीम के लिए हम कह सकते हैं तुरुप का इक्का साबित हो सकते हैं। तो उम्मीद यही है कि Rohit Sharma जो आज से प्रैक्टिस उन्होंने शुरू कर दी है वो एकदम फिट घोषित होंगे, तीसरे टेस्ट में उन्हें मौका मिलेगा और Rohit Sharma एक बार फिर मैदान पर जाके चौके छक्कों की बारिश करेंगे।